श्री गनेशा या नमाहा, नमस्कार दोस्तों, ये राशीफल चंदर राशी पर आधरित है, चंदरमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है, वो चंदरमा की स्थिति लेकर आती है, इस वज़े से चंदरमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज परिणाम ला रहे हैं। परिणाम ला रहे हैं। प्यार जताने के लिए समय अनुकुल नहीं है। अपने परिवार से शादी के लिए अनुमती लेनी हैं तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा। थोड़ा सचेत रहे, शान्त रहे, जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे। दोस्तो इस दिन परिशानिया, नुक्सान या स्वास्ते से जुड़ी परिशानिया आपको सताए। तो मंदिर जाकर भगवान का दर्शन जरूर करे और एक रुपे का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डाले। आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना करना ना भूले। और इस दिन चंदनिया के सरकातिलग अपने माथे पर जरूर लगाए। हमारा स्वास्त्य कापी हद तक हमारी आदतों पर निर्वर होता है। अगर आप एक्जरसाइज योका करते हैं, सुबह टहलने जाते हैं, अपने स्वास्ते के अंदरूप डायेट प्लान बना कर उसे अच्छे से निभाते हैं, तो सेहत से जुड़ी परिशानिया आने की संभावनाय काफी कम हो जाती है। और इम्मिनिटी बढ़ने से मोसमे बिमारियों का खत्रा भी नहीं सता था। तो दोस्तों खुद को स्वस्त रखनी की कोशिश जरूर करें, इस दिन हरे रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए दोस्तों जादा चरहेगा। जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है, और इस स्थिती में व्यक्टी को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है, दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है, जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है, और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़े नजर नहीं आती, वह चीज़े हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीज़ों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है, दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेख देते है, कही पर भी उतार देते है, अगर कोई व्यवस्ता उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे, को देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के च्छत के उपर, जिन चीजों का हमे च्छत के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के च्छत के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती हैं, वो हम घर के उपर रख देते हैं, लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती, हमारे जीव साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम स उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घ इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में च्रिडशेडा हट होती है और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा न इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साब सुत्रा र करें रक्ने के मंदिर बस वहां सिमित है अगर आपके घर के शोकेस में भिवह मूरतिया रखी है कुछ फोटो रखेते हैं उन्हेंपी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटें नहीं कर पाते, साफ नहीं रख पाते, उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा, साथ ही दोस्तों कुछ तस्वीरे हैं, जैसे डूपते नाव की तस्वीर, या फिर जगडे की तस्वीर, या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती हैं जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है, इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है, जी हाँ, इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना ये, घटित होना शुरू हो जाता है, हर एक चीज हमा ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद